उन्नौ सहर में दिन में प्रचन धूप और गर्मी के साथ ओमस ने लोगों का जीना बेहाल कर दिया है वहीं विजली फॉल्ट होने के चलते आपूर्ती नहीं हो पा रही है जिसे लोगों का जीना और भी जादा मुस्किल हो गया है वहीं सुभा साम दुपहर और रात को भी कटोती की जा रही है तो वहीं जिम्मेदार भी बिगडी विजली विवस्था के प्रती कोई कदम नहीं उठा रहे है जिससे लोगों में चिर्चिडा पन बढ़ गया है गर्मी में विजली विभाग बताता है कि ओवरलोड के कारण फॉल्ट हो गया है आपको बता दे कि चंपपुर्वा मुख्य मार्ग हाई टेंशन लाइट में खराबी आ गई जिससे तार तूट गया तार तूटते ही रांगीरों पर अफ्रा तफ्री का महौल मच गया आनन फानन में विजली विभाग को सुचन देकर इसकी जानकारी दी गई वही उन्नाव में पिछले एक हपते के अंदर विजली विभाग के जेई से लेकर एकसी एन के तबादले गैर जनपद हो गए है तबादले होने पर अधिकारी गैर जनपद को रवाना हो गए है लेकिन आने वाले अफसर अभी तक जॉइन नहीं कर सके हैं जिसके कारण समस्या और भी ज़्यादा उत्पन्य हो रही है तो वहीं विजली विभाग ने जग्द मिस्तारान का आउसासन दिया है विर्य रिपोर्ट आई पियन